Hello friends, एक बार फिर से Nursing Education के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS ऋषिकेश की एक न्यू वैकेंसी, जिसमें ANM, staff nurse, lab technician and medical officers की वैकेंसी रहने वाली है। वैकेंसी के बारे में डिटेल बताएंगे आपको कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, लास्ट डेट कब है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और आपका सिलेक्शन किस बेस पे होगा, सारी तमाम जानकारी इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें और साथ ही साथ इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवें। सब्सक्राइब करने से ये बेनिफिट होगा आपको कि जैसे ही हम next all India our vacancy की अपडेट आप तक पहुंचा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और मेहनत को Like👍 कर दीजिएगा। तो यहाँ पर वैकेंसी है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहने वाली है AIIMS ऋषिकेश में, जो कि department of community and family medicine यहाँ पर वैकेंसी निकली है। तो यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर एक फरवरी 2021 को इसका जो है ऑफिशियली Notification आया है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वैकेंसी है जो कि इसके इंटरव्यू है वो कब से होंगे और लास्ट डेट कब रहेगी, ये बात कर लेते हैं पहले। तो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म की रिसीव करने की, वो यहाँ पर दोस्तों रहेगी, आपको मेंशन कर रखी है आठ फरवरी। आप आठ फरवरी के पाँच बजे तक शाम को आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के लिए जो है फॉर्मेट है वो इसमें दिया गया है नीचे, उस फॉर्मेट को आप कम्प्लीटली फिल करके डॉक्यूमेंट को अटैच करके फिर मेल आईडी दे रखी है, इस मेल आईडी पर आपको सेंड कर देना है। तो अब बात करेंगे कि आपको ये फॉर्म कहाँ से मिलेगा। तो इस फॉर्म के लिए आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं। telegram channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से क्लिक करते ही आपको टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के बाद में वहाँ पर तमाम वैकेंसीज़ की आपको अपडेट और PDF वहाँ मिलती है, तो इसकी भी PDF वहाँ पर हम अवेलेबल करवा देंगे। तो चलिए नेक्स्ट बता बता देते हैं आपको डेट ऑफ इंटरव्यू की। इंटरव्यू है वो आपको बारह फरवरी 2021 को रहने वाला है। वेन्यू कहाँ होगा? वेन्यू वहीं होगा AIIMS ऋषिकेश के अंदर, department of community and family medicine के अंदर। Completely fill application form with all necessary document has to be mailed by fifth Feb. यहाँ पर पाँच फरवरी लिखा है, बट लास्ट डेट रिसीविंग यहाँ पर आठ फरवरी दे रखा है। तो आपको मेल आईडी दे रखी है यहाँ पर, ये मेल आईडी, इस मेल आईडी पर आपको सेंड कर देना है। ठीक है, क्या क्या क्वालिफिकेशन है बात कर लेते हैं। मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है, दो पोस्ट देने वाली है और जनरल की है, तो इसमें एमबीबीएस किए हुए कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और डिजायरेबल में दे रहे, हालांकि एसेंशियल की है और डिजायरेबल में इसमें एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। साठ हज़ार रुपये यहाँ पर एमबीबीएस वालों के लिए सैलरी रहने वाली है।
नेक्स्ट बात करेंगे staff nurse की पोस्ट के बारे में। तो टोटल चार पोस्ट रहने वाली है, तीन पोस्ट वो जनरल की है और एक पोस्ट ओबीसी कैटेगरी के अंदर रहने वाली हैं। डिग्री डिप्लोमा यदि जीएनएम किया है और बीएससी नर्सिंग किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल से आपका रजिस्ट्रेशन है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये यहाँ पर आपकी फिक्स सैलरी रहने वाली है। सैलरी थोड़ी कम है इसमें। बाकी डिजायरेबल में आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Ability in enter data in M S Excel में है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे डिजायरेबल दे रखा है, यदि आपके पास ये भी है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करेंगे लैब टेक्नीशियन के बारे में। टोटल दो पोस्ट है। एसेंशियल में डिप्लोमा इन लैब टेक्नोलॉजी के अंदर होना चाहिए और बारह हज़ार रुपये यहाँ पर सैलरी रहेगी। डिजायरेबल में ability to enter data in M S Excel, इस तरीके से कुछ इन्फॉर्मेशन है। नेक्स्ट ए एन एम की बात करेंगे। ए एन एम में ए एन एम का डिप्लोमा होना चाहिए और बारह हज़ार रुपये सैलरी। आठ पोस्ट है टोटल, पाँच पोस्ट रहने वाली है जनरल की और ओबीसी की दो पोस्ट रहने वाली हैं। नेक्स्ट एससी की एक पोस्ट रहने वाली है। ठीक है, तो ये थी ख़ास इन्फॉर्मेशन सभी से। यहाँ पर ए एन एम में डिजायरेबल में आपको experience of two year working at hospital, जिसमें पी एस सी और सी एच सी का भी है तो भी चलेगा, और ability to enter data in M S Excel, hand on experience in office applicant M S Word spreadsheet and presentation. ठीक है, यहाँ पर अटेंडेंट की भी पोस्ट है जिसमें टेंथ स्टैंडर्ड पास होना चाहिए और पाँच हज़ार सात सौ छियासठ रुपये यहाँ पर आपकी सैलरी रहने वाली है। तो कुल मिला के ये आपने देख लिया कि medical officer, staff nurse and lab technician और ए एन एम की क्या-क्या योग्यता रहेगी। अब बात कर लेते हैं आपकी सिलेक्शन का प्रोसेस आपका हो सकता है, आपका एग्ज़ाम भी ले सकते हैं और इंटरव्यू भी हो सकता है, बहुत दोनों में से कोई भी हो सकता है। सिलेक्शन होने के बाद पाँच दिन के अंदर अंदर आपका रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा और ज्वाइनिंग वहाँ पर मिल जाएगी आपको। It is not a permanent employ, आपका परमानेंट नहीं होगी ये वैकेंसी, ओनली कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है और कॉन्ट्रैक्ट है वो छः मंथ का यहाँ पर फ़िलहाल रहने वाला है। ठीक है, तो ये थी ख़ास इन्फॉर्मेशन। ऑफ इंटरव्यू के टाइम आपको किसी भी प्रकार का T A and D A will be paid for the interview, no T A D A. ठीक है, किसी भी प्रकार का आपका अलाउंसेज वो टी ए डी ए का नहीं मिलने वाला है। बाकी जो भी है निर्णय AIIMS ऋषिकेश की, ऋषिकेश की ओर से फाइनल रहेगा। ठीक है, ये है आपकी मेल आईडी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं फॉर्मेट के बारे में। इस प्रकार से आपके सामने फॉर्मेट होगा जिसमें एडवर्टीजमेंट नंबर जो ऊपर यहाँ पर दे रखे हैं।
ये जो एडवर्टीजमेंट नंबर लिखने हैं आपको कहाँ पर, इसमें नोट करने हैं, ठीक है। उसके बाद में आपका क्रमांक वगैरह विज्ञापन, उसके बाद नाम, पिता का नाम, स्थायी पता, डाक पता, सारी पिन नंबर है, कॉन्टैक्ट जो डिटेल है, ठीक है, मोबाइल नंबर, ईमेल, रोज़गार, जो भी आपकी जो फॉर्मेलिटीज़ है वो यहाँ पर कम्प्लीटली आपको फिल करना है। देन उसके बाद में आपको आठ फरवरी से पहले पहले सेंड कर देना है। तो यहाँ पर ये वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें हमें सपोर्ट करने के लिए। और आपको अच्छी लगी और कंटेंट हमारे अच्छे लगते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि सर आपके हर वीडियोज़ हमें अच्छे लगते हैं और हमारे लिए इन्फॉर्मेटिव होते हैं, हमारे लिए बहुत यूज़फुल होते हैं। तो इस तरीके से इस चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का मैं शुक्रिया करता हूं। आप हम हमेशा ऐसे ही हमारी सपोर्ट करते रहे। हम आपके लिए बहुत ही बेहतरीन अच्छे से अच्छे कंटेंट, अच्छे से अच्छी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाएंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ आप सभी दोस्तों से विदा लेता हूं। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you friends.